आज हम पढ़ने वाले हैं model work, देखें model work के questions हर एक exam से पूछे जाते हैं, अब चाहिए हम bank की बात करें, SSC हो, ब्यागम के सभी exam से पूछे जाते हैं, bank, SSC में क्या होता है, आपके error based questions पूछे जाते हैं model work से related, और ब्यागम के exam सो जाता है, fill up based question आपके model work से related पूछे जाते हैं, और जितने भी state exam सुते हैं, उसमें आपके grammar का important part है ही model work, model work important है, पर काफी जादा confused भी करता है बहुत सरे students को कि कहां पर क्या model work use होना है, क्योंकि एक ही model work का कई सारे तरह से use होता है, जैसे अगर हम can की बात करें, तो can का use का पर permission के लिए भी कर लेते हैं, can का use का पर ability के लिए भी कर लेते हैं, तो काफी confused हो जाते हैं इस बात में कि particular जो हमारी model work है, उसका use कहां कहां हम कर सकते हैं, आज हम एक chart देखेंगे, उस chart के थूँ आपको सारी की सारी model works एक ही बार में याद हो जाएंगी, जिख लिया तो आपको सारी की सारी model works पूरी अच्छे से याद रहेंगी, कहां का उनके use होते हैं, यह आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, तो IMPORTANT है MODEL WORK, इस बात को ध्यान दखना है अब तब से पहले MODEL WORK को स्टार्ट करने से पहले थोड़ा साथ यह meaning जान लेते हैं कि MODEL का meanin क्या होता है अब इस बात को ध्यान दखना है, यह MODEL वो MODEL नहीं है जो हम सोचते हैं कि TV अगरा में हम देखते हैं वह नहीं है यहां पर model बब अलग है अब model बब क्या है देखो model बब की जिए हम बात करते हैं तो आपको एक बात समझ में आना चाहिए कि देखो एक होता है हमारा Tense, एक हमारे क्या होते है Tense जब भी हमें कोई sentence बनाना या कुछ नहीं बात कहना है आपको शोशना है कि क्या हमेशा ऐसा ही होता कि हमेशा घ्रारई करते हैं एसा तो नहीं होता ना कि हमेशा हम समय की ही बात करें, हमेशा हम टाइम की ही बात करें, ऐसा पॉसिबल नहीं होता है, जब भी हम कुछ बात करते हैं, तो ऐसा नहीं है कि हमेशा हम टाइम की ही बात करें, नहीं होता इसा, कई बार हमारे मन की बात भी बोलते हैं, हमारे मूर कोई बात नहीं होगते हैं इस्पॉण्स के बात नहीं होती है वह सारी के सारी वर्क्स आपकी कि model works कहलाती है मैं simple गोल सकते है no time कोई समय नहीं कोई भी यहां पर समय की बात नहीं की जाएगी और जहां समय की बात की जाएगी वो हमेश helping work भी लगाए अगर उनने helping लगाई है तो समझ मैं आता है कि हम समय की बात कर करें ताइम की बात कर तो जहां पर हम ताइम की बात कर रहे हैं मतलब हम सकते हैं । Model work जहां पर हमारी मन की बात को बताना चाहते है'm about to say को little wish you We Term इस बात पर आभि wait you multiplezn को you takenoise या तो उसमें helping आती है या फिर model आती है time की बात करें तो helping work होगी और otherwise हम बात कर सकते है model work की और वर बाती और object आता है और subject होता है किती भी sentence में sentence का structure आपका यह होता है अब model work में क्या बाते होती है मतलब किस किस type की sentence है किस type की बाते हैं model work में या model work से हम कर सकते हैं अब इसमें ध्यान रखें अगर हमें wish जाहिक करना है desire बताना है responsibility हो सकती है responsibility permission permission जब फिर ability ability को show कर सकते हैं advice को show कर सकते हैं तो इस type के कुछ हमारे जो words हैं मतलब हमें wish बताना है desire है responsibility है permission हम लेना चाहते है ability है advice है यह कुछ type के words है sentence है हम model work के through इस type के words type के sentence को हम बना सकते हैं use कर सकते हैं क्योंकि जब किसे को advise दे रहे तो time की बात नहीं करने होते ability बता रहे हैं अपने time की बात नहीं करने होते तब ध्यान रखें जहां पर time नहीं होता कोई भी time की बात नहीं करते वही होती है हमारी model work तो model work को simple language में बोलेंगे जहां पर no time हो कोई time की बात ना की जाए simple है जहां पर कोई समय की बात करी नहीं रहे हो no time है यहां पर कोई समय नहीं हो तो वह आपका model work कहलाएगा अब model work तो देखो बहुत सारे होती है क्या होती है can, could, may, might, must बहुत सारी है अब हर एक का use भी अलग-अलग होता है can का use दो-तीन तरह से होगा put का use दो-तीन तरह से होगा make का must का अगर एक-एक model work पढ़ेंगे तो आपको बहुत सारी model work पढ़ना पढ़ेगा और सबके use अलग-अलग पढ़ना पढ़ेगा जो की काफी अगर आपने इस एक टेवल को याद कर लिया इस एक चार्ट को याद कर लिया अपको सारी याद कर लिया आपको अलग-अलग से पढ़ने की जबत नहीं पढ़ेगी कि में का use का होगा मायक का use का होगा मस्ट का use का होगा एक साथ आप सबी model work को पढ़ेगा पहला देखते हैं जितने भी important model work से सबको cover कर लिया ही हैं इसे आपकी questions आते है can, might, may, must, would और two हैं इसे questions आते हैं capability या capacity बताने के लिए जंता या फिर योकिता बताने के लिए भेशा कं का use किया जा जाना है क्या जाना है को होता है तो पास्ट आपलिटि को शो Install ना ही हमें तो हम क्या करें कि पइस करेंगे इस कोड़ How है तो जो important use है वो हमने यहां पर लिखे हैं थर्ड दिखते हैं मेका यूज कहा हुगा मेका यूज पर्मीशन ले रहे होते हैं तब हम मेका यूज करते हैं बच्पन से हम बोलते आएं कि मैं I come in में I use this ए यह सम्तिक जो भी हमारा है पर्मीशन ले रहे है किसी इसे पर्मीशन लेते हैं तो मेका यूज कर सकते हैं possibility है संभावना है तो मेका यूज कर सकते हैं और wish desire जो है कि विष डिजायर इच्छा जाहर कर रहे है विष कर रहे है किसी को धहां लखे में का यूज कर सकते हैं तो में का यूज चीन जगा होता है might जो है might का यूज का होगा less possibility कम संभावना को दिखाने के लिए possibility को दिखाने के को किशेल्ह करें में के साई उसमें भी माइट का उसमें का यूज कidän र cabin किशेल्हूंक कSu isolator के जाता है। मैं करके से उसमें की पर और सिम्पलन cockpit रिपाइगन मत की पर था यह गहले हैं तो मुंस करें स्ट्रॉंग यूगेशन जो है किसी की रिपसी करेंगी होने की बहुत ज्पावना तो मुंस का यूज करते हैं यह दिकते इस शूड का यूज का होग खर सलाह दे रहा उनसप्रिकार जब किसी को नेतिक करदा हुए नेतिक दायत पर हम बताने होते हैं तो हमेशा शुड का यूज किया जाता है नहीं किते हैं वुड का यूज का होगा वुड का यूज के लिए किसी को पुलाइटले हम रिक्वेस्ट कर रहे हैं तो हम वुड का यूज कर लेते हैं पास्ट हैविट के लिए definitely would का you use के जाता है और unreal situation conditional sentence में भी हम would का use करते हैं unreal situation जो real नहीं है ऐसे कुछ या फिर conditional sentence में हम would का use करते हैं next is opt to opt to का use moral obligation पे होगा जहानरे के moral obligation में should का use भी होता है कुछ-कुछ आपके same आपको मिलेगे जैसे permission में यहां use का use एक के लिए और होता है और रोट के साथ तुका यूज नहीं किया जाता है रेकिन शुट के साथ तुका यूज नहीं किया जाता और इस दोनों का use moral obligation में हम कर सकते हैं Next, need की बात करें Need एक model verb भी है, semi models कही जाते हैं Need और dear Need का use required to, जब कोई जरूरत होती है उसको show करने के लिए need का use करेंगे Dear की बात करें, dear का use to be courage हिम्मत को show करने के लिए हम dear का use करते हैं Next, used to past habit को show करने के लिए कि मैं ये काम किया करता था, ऐसा कोश है Past habit को show करने के लिए use to true कर दाता है Simple है, सारी की चरी model verb हमने एक साथ, एक ही table भी ले ले ली है लेकिन इसमें क्या होता है कुछ अब की जो होती है model verb जो confuse करती है जैसे क्या है कि ये जो possibility है, possibility या जो probability है संभावना है कि चीजती होने की उसमें आपका मे का use भी होता है माय का use होता है मस्ट का use भी होता है अभी अब इसमें थोड़ा सा difference देख लेते हैं कि जब possibility होती है मे का use कहां करेंगे, माय का और मस्ट का use कहां करेंगे ये काफी confused करते हैं लगवक्त सेम मीनिक होता है और सेम तरह से यूज कर सकते हैं इसको भी देखने बाले हैं और मस्ड और शुड में भी डिफरेंस देखेंगे डिफरेंस होता है बाकी अगर आपने यही तेवल अपने अच्छे से याद कर लिए तो आप बहुत सारह कोश्ट्ट्ट्ट्ट्ट से रेलेडिड होते हैं आप इसली सॉल्व कर सकते हैं देखें प्रॉइबिलिटी की बात करें या पॉस्बिलिटी सभावना की बात करें तो पॉस्बिलिटी में में का यूज भी होता है माइट का यूज भी होता है मस्ट का यूज भी होता है यह में काफी कंफ्यूज करता ह कि में माइट और मस्ट का यूज कैसे करना है कि में का यूज भी होगा माइट का यूज भी होगा और मस्ट का यूज भी प्रॉब्लेटी या पर पॉसिब्लेटी में होता है अब कहां यूज होता है उसको पॉसिब्लेटी में तीनों का यूज होगा लेकिन आपको ध्यान द है तो हमेशा हम बात करेंगे out key और किसी भी की होने की संभावना है तो keeping हो सकती है नहीं हो सकती दोनों बाते हैं तो यह यूज करेंगे हम मेका और अगर इसी बात के होने की हाई पॉसिलिटी है उसी इसी बात के होने की बहुत जादा संभावना है तो हम मस्ट का यूज करते हैं तो सिंपल है पॉसिलिटी में प्रॉबिलिटी में तीनों यूज हो कि अगर किसी बात के होने की 0 से 25% chance है तो आप माइक का use कर दें अगर किसी बात के होने की 25 से 50% chance है तो होगी वह चीज तो आपका हो भी सकती है नहीं वह सकती मतलब ऐसा कुछ है 25% से आपकी 50% सब 50% तब chance है तो मेका use होगा और must का use का होगा जब किसी बात के गूने के बहुत ही ज़्यादा चांस है मदब 50 से 100% मान लोग इतने ज़्यादा चांस है किसी चीज के होने की कि होगी कोई चीज तो आप must का use कर लेते हैं वहाँ पर जैसे अगर मैं यह बोलू कि यह पास दा एक्जाम यह की might pass the exam अब आप यह बोले, might pass the exam वहाँ पास कर सकता है possibility के लिए में बिलकुल आप माईट कर यूज कर लो कोई दिकत नहीं लेकिन अगर आप माइट बोलना है तो इसका मतलब भी निकल गया रहा है कि वह एक्जाम पास कर सकता है मतलब हो सकता है पास कर भी ले या नहीं भी कर ले मतलब इसे मान लो कि आपको या आपको कोई फ्रेंड है जिसने बिलकुल भी पढ़ाई नहीं की बिलकुल पढ़ाई नहीं की तो आप अंदादा लगा रहे हो आप पॉसलेटी बता रहे हो कि वह एक्जाम पास कर सकता है मतलब वह भी सकता ह आ रहा है कि उसके पास होने के थोड़े ज़्यादा चाहते हैं मतलब आपका कोई फ्रेंड है या आप यू आपने थोड़ी बहुत पढ़ाई कि लेकिन बहुत ज़्यादा पढ़ाई नहीं कि थोड़ी बहुत कि तो उससे क्या होता कि आप बोल सकते हैं ही वे पास देग्ज बहुत ज़्यादा पास करेगा ही मतलब बहुत ही ज़्यादा चांसे हैं किसी बात के होने के मतलब 50 से 100 परसें तक चांसे किसी बात के होने के तो हम डेफिनेटली वहां मस्ट का यूज करते हैं तो यह समझना है possibility में कहां पर में का यूज कहां पर माय का यूज कहां पर मस्ट का यूज किया जाता है अब एक और कुछ confuse करते हैं और तो और शुड और आपका मस्ट भी क चाहिए यह काम करना चाहिए और पर कंपल्शन है मतलब कोई काम होना हमारी मजबूरी है तब मस्ट का यूज करेंगे और सिंपल मोर्ल अगर हम यह लगा दिया तो यहां पर आपका है कि यह आपती कंपल्शन है स्ट्रॉंग ऑब्लिकेशन है कि आपको ऐसा करना ही चाहिए जहां किसी बात पर जोड दे रहे हैं और यह बता रहा है कि आपको यह काम होना ही चाहिए यह काम करना ही चाहिए ऐसा कुछ सेंस आता है तो हमेशा मस्ट का यूज हम पर कर सकते हैं तो मस्ट का यूज हम करते हैं तो इसका सेंस यह निकल के रहा है कि आपको अपने परेंट्स से लव करना ही चाहिए यह आपका से लिए आगर यह बोलें इसी में आप शुड यूज करते हूं को इसका एक यूज कर दो कोई दिश्कल करते हैं कि आप किसी को एडवाइस दे रहे हैं कि कि नेते कर्थब लोट बीत पर बता रहे हैं कि कि आपको ऐसा करना क्या होता है नेते कर्दफ्व हम बता रहे हैंfte कि आप ऐसा करना चाहिए यहां पर किसी बाद पर जोर दे रहें कि आपको ऐसा करना ही चाहिए यहां पर जाती है स्ट जा सब्धोर सब्सक्राइब कले और अक्षी आप करना चाहिए आप कर वह सकते और पशर եोठ कills है उसको याद रखें बाकि अब कुछ कोशन करेंगे जो टेवल अभी आपने बनाई थी चार्ट बनाया था मॉडल वग से सारे के सारे कोशन आप वहीं से ही स्वाल्ब कर सकते हैं देखते हैं कुछ कोशन मॉडल वग के एक्जाम से पूछे जाते हैं यह कुछ कोशन हैं इस टाइप के कोशन मॉडल वग से रिलेड़ पूछे जाते हैं फस्ट एंटल देखें डेश यू लिव लॉंग अब जो टेबल हमने बनाई थी ना उसी से रिलेड़ सारे के सारे कोशन से उससे ही आपका सारा का सारा मॉडल वग कवर हो जाता है देखें हमारा यहां पर आपको देखना है जब भी लाफ में यह एक्सक्रामेशन आपको दिछाए यह पर आप सिंपल धियान के जब भी हम विश यह डिजायर बता रहे होते हैं इच्छा कामना को जाहर कर रहे होते हैं तो हमेशा में का यूज करते हैं तो माइच यू लिव विश डिजायर को शो करने के लिए में का यूज करता है अब अगर वो आपने टेवल यास कर लें अच्छे से तो सारे के सारे आपको पॉइंट क्लियर हो जाएंगे माइं में कि कहां कहां पर्टिकुलर मॉडल वर्फ का यूज किया जाता है तो इस सेंटेस को पढ़के हम समझना पड़े गा कि सेंटेस में क्या सेंस निकल ला ए इस रेडायर गोल रहे है एट वाईस का अился किसूटता सुस्च कि बात कर रहे हैं कि जब में चमरा चोटता मॉड़ कर रहे हैं कि जब मैं चोंच से देखेंगे I should play cricket, should का यूस तो advice, small obligation इन में होता है तो यहां पर ऐसा कुछ होना चाहिए I should play cricket देख लेते है I used to play cricket बिल्कुल used to का use उपकर है past habit को show करने के लिए past habit को show करने के लिए would का use भी करते हैं used to का use करते है पर यहां पर option used to है तो बिलकुल कोई दिकत ने, past की बात कर रहे है ना when I was a child, जब past की बात कर रहे है तो past habit को show करने के लिए definitely आपका used to do ही use होता है, might or might not, बलकि क्या है आपका, यह तो past habit है ना, तो past habit को show करने के लिए हमेशा used to का use करेंगे, simple था when I was a child I used to play cricket, तो आपको यहां दखना है कि particular model work का use कहा होता है और sentence को पढ़के लगाना है कहां किसका use कर सकते हैं, next, his mother is not well, he dashed take care of her, तो देए यहां पर good का use कर सकते हैं क्या, make का use कर सकते हैं, must का या फिर ought का, अब एक बार है हान रखना है, यह और अकेला है और सुखर नहीं कर यह में ही साथ वोता है तो प्रस नहीं कर अपर कर सकते हैं तो यहां पर हमें sentence को पढ़के के समझ में आ रहा है कि उसकी मा क्या नहीं है तो उसे क्या होना चाहिए उसकी मा की करना चाहिए ऐसा कुछ है मतलब कही ना कहीं यहां पर compression का यह strong obligation का sense आ रहा है कि आपको यह काम करना ही चाहिए क्यों क्योंकि यहां पर पहले condition बता दे कि उसकी मा क्या है वेल नहीं है अच्छी नहीं है तो डेफिनेटली कंपल्शन का sense आ रहा है कि आपको यह करना ही चाहिए तो ऐसा sense कि इसमें आएगा मस्ट में आएगा मस्ट में कमपल्शन यह strong obligation होने पर हमेशा मस्ट का यूज़ करते हैं तो सिंपल चाहिए कि करेंगे वाप कि उसकी मा की टैक्यार करना चीह है परभा करना चेह नेक्से यह देश लिफ्ट इसबोग करते हैं कि यह पर केपेसिटी की बात की जा रहेगे जब भी हम पर करते हैं तो सिफ और सिफ आपका कैन का ही रूज करते हैं कि कि बात जब हम करते हैं तो प्रजेंट पें केंड करदें आता कि पर अब यह आप सेंटिनज की बात कर रहें हुआ हैं आंग जानोर्ट इसबोट ह impactoि कर्ड़ेट अब यह कंडिशनल सेंटेश इस्से से स्सिंटार होते हैं और इप इस वाले जो सेंटेश होते हैं के जाता इप्स से स्टार्टं नमें क्या होता है माय डॉड ऐसे वर्ड यूज़ कर सकते हैं पर यहां पर आप देखें कि हमने जो conditional sentence अंड्रियल सेटेशन जो लिखी थी ना अंड्रियल सिचुच्टेशन या फिर कंडिशनल सेंटित एक की बात है उसमें हमने क्या लिखा था माइट का यूज लिखा था और में का यूज लिखा था क्या है नहीं में का यूज नहीं होता विल का यूज होता है विल का यूज बहां पर मैंने लिखा था अब इक बात तो जहां लखें जब सेंटेंस पास्ट में हो गग्ड हाट अगर पास्ट में है तो पास्ट फॉर्म यूज़ होगा मतलब हम माइट का यूज़ करेंगे और अगर यही वर्क हाट होता प्रिजेंट होता तो में या विल का यूज़ हम कर सकते थे यहां डखेंगे past होता है तो might का past form में use करेंगे otherwise हम may या will का use कर सकते थे sentence में तो यहां पर तो हमारा ज्यादाा सही क्या होगा अंगिल सिच्वेशन की बात कर रहे हैं तो might का use होगा if you work hard अधी तुमने work hard किया तो you might pass exam आप exam को past कर सकते हो पॉसिबिलेटी है आप यहां पर अंदियर सिच्वेशन मसलब ऐसा कुछ हो सकता है अगर आपने अशी किया तो मतलब करने दे रहे हैं जो यहां पर उसकी फुल्फिल हो रहे हैं दूसरे से था करते हैं अगर आपने वो टेवल चार्ट जो इसने पहले हमने बनाया था अगर पढ़ने की दबुत नहीं पड़ेगी कि कैन का यूज कहां या अलग अलग मॉडल बब का यूज कहां कहां होता है आपको सारी के सारी मॉडल बब बहुत ही अच्छे से क्लियर को गई होंगी तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थेंक्यू